जय हिंद, welcome to today exam classes दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Rajasthan Gk से संबंधित कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करने जा रहे हैं, जो आपके राजस्थान से जुड़ी बड़ी भर्ती परीक्षा, रीट भर्ती परीक्षा, forest guard second grade teacher exam 2022 से जुड़ी बड़ी भर्ती परीक्षा में पूछे जाने वाले बार बार रिपीट होने वाले क्वेश्चनों को करेंगे दोस्तों। अगर आप भी राजस्थान से जुड़ी बड़ी भर्ती परीक्षा REET forest guard second grade teacher exam की तैयारी करें तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों, क्योंकि इसमें हमेशा की तरह बार बार तथा विगत परीक्षाओं के अंतर्गत पूछे गए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं दोस्तों। तो ध्यान से देखिएगा दोस्तों आज के most MCQ of Rajasthan GK से संबंधित। चलेगा आज के आपके सामने पहला क्वेश्चन, राजस्थान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट है। राजस्थान दिवस है वो 30 मार्च को मनाया जाता है। आपको इजी लगेंगे क्वेश्चन, लेकिन Rajasthan Gk से संबंधित मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा दोस्तों। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट है, 30 मार्च को राजस्थान दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, निम्न में से राज्य के किस शहर पर सूर्य की किरणें सबसे कम तिरछी पड़ती हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट, राज्य के डूंगरपुर शहर पर सूर्य की किरणें हैं वो सबसे कम तिरछी पड़ती हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट, डूंगरपुर शहर में। अगला क्वेश्चन आपके सामने, कर्क रेखा के उत्तर में होने के कारण जलवायु की दृष्टि से राज्य का अधिकांश भाग कटिबंध में स्थित है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट, कर्क रेखा के उत्तर में होने के कारण जलवायु की दृष्टि से राज्य का अधिकांश भाग है वो उपोष्ण कटिबंध में स्थित है। कौन से कटिबंध में? उपोष्ण कटिबंध में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, राजस्थान के निम्न में से किस जिले में कर्क रेखा गुजरती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है, राजस्थान के डूंगरपुर जिले में कर्क रेखा होकर गुजरती है। कौन से जिले में? डूंगरपुर जिले में होकर गुजरती है। कौन सी रेखा? कर्क रेखा गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, राजस्थान के नक्शे पर निम्नलिखित में से कौन सा सुदूर दक्षिण में स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका है, राजस्थान के नक्शे पर निम्न में से राजसमंद सुदूर दक्षिण में स्थित है। कौन सा सुदूर? राजसमंद सुदूर दक्षिण में स्थित है। तो इसका ऑप्शन राइट हो जाएगा डी इसका करेक्ट, राजसमंद सुदूर दक्षिण में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान के बाद बड़ा राज्य है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है, क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश राजस्थान के बाद बड़ा राज्य है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका मध्य प्रदेश राजस्थान के बाद सबसे बड़ा राज्य है। किसकी दृष्टि से? क्षेत्रफल की दृष्टि से है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भूमध्य रेखा व ग्रीनविच रेखा के सापेक्ष राजस्थान कौन से गोलार्ध में स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है, भूमध्य रेखा व ग्रीनविच रेखा के सापेक्ष राजस्थान है वो उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, राज्य की पूर्वी व पश्चिमी सीमा के स्थानीय समय में अंतर लगभग कितना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है, राज्य की पूर्वी एवं पश्चिमी सीमा के स्थानीय समय में लगभग 36 मिनट का अंतर है। कितना है? लगभग 36 मिनट का अंतर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, राजस्थान का क्षेत्रफल निम्न में से कौन से देश के लगभग समान है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है, राजस्थान का क्षेत्रफल है वो जापान देश के लगभग क्षेत्रफल के समान है। कौन से देश का? जापान देश का क्षेत्रफल है वो राजस्थान का क्षेत्रफल है, उन दोनों का क्षेत्रफल क्या है? बराबर है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, राजस्थान किस देश में 5 गुना बड़ा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है, राजस्थान श्रीलंका देश से 5 गुना बड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, राजस्थान राज्य का पूर्व पश्चिम व उत्तर दक्षिण देशांतरीय तथा अक्षांतरीय विस्तार क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है, राजस्थान राज्य का पूर्व से पश्चिम लेकर अक्षांशीय विस्तार 8 डिग्री सैंतालीस मिनट तथा उत्तर से दक्षिण तक लेकर देशांतरीय विस्तार साठ डिग्री जीरो नौ मिनट है। तो इसका ऑप्शन राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट, आठ डिग्री सैंतालीस मिनट तथा साठ डिग्री जीरो नौ मिनट है। क्या है? उत्तर पूर्व पश्चिम व उत्तर दक्षिण देशांतरीय तथा अक्षांतरीय विस्तार है। अगला क्वेश्चन, जिस जिले में सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है वह कौन सा जिला है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसके जैसलमेर जिले में सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी is correct, Jaisalmer. अगला क्वेश्चन आपके सामने, राज्य का सबसे उच्चतम बिंदु गुरु शिखर 1722 मीटर है, जबकि सबसे निम्नतम बिंदु कौन सी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है, राज्य का सबसे उच्चतम बिंदु गुरु शिखर है जो 1722 मीटर है, जबकि सबसे निम्नतम बिंदु सांबर झील है। तो सांबर झील के अंतर्गत सबसे नीचे निम्नतम बिंदु कौन सा है? सांबर झील के अंदर है। जो सांबर झील है जिसका सबसे निम्नतम बिंदु है, लेकिन सबसे उच्चतम बिंदु कौन सा है? गुरु शिखर 1722 मीटर है। तो इसका ऑप्शन राइट हो जाएगा ए is correct, Sambhar झील।
अगला क्वेश्चन, राजस्थान की पूर्व से पश्चिम तथा उत्तर से दक्षिण चौड़ाई दर्शाने वाली दोनों रेखाएं किस जिले में एक दूसरे को काटती हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट। राजस्थान की पूर्व से पश्चिम तथा उत्तर से दक्षिण चौड़ाई दर्शाने वाली रेखाएं वो नागौर जिले में एक दूसरे को काटती हैं। तो इसका ऑप्शन राइट हो जाएगा बी इसका करेक्ट, नागौर जिला। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, राजस्थान का उत्तर से दक्षिण एवं पूर्व से पश्चिम विस्तार क्रमशः कितना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसके राजस्थान का उत्तर से दक्षिण एवं पूर्व से पश्चिम विस्तार है वो उत्तर से दक्षिण 826 तथा पूर्व से पश्चिम विस्तार 800 गुणसूत्र किलोमीटर है। तो इसका ऑप्शन राइट हो जाएगा डी इसके करेक्ट, क्रमशः 826 और 800 गुणसूत्र किलोमीटर विस्तार है। किसमें? राजस्थान के उत्तर से दक्षिण एवं पूर्व से पश्चिम का विस्तार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, जिस जिले में 70 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है वह कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट। अभी बार बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन, तो इसका मतलब दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसलमेर जिला में जिसमें 70 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है, तो इसका ऑप्शन राइट हो जाएगा ए इसका करेक्ट, जैसलमेर। अगला क्वेश्चन, राजस्थान इतिहास का जनक किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका है। राजस्थान इतिहास का जनक है वो कर्नल टोड को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान का पश्चिम से पूर्व देशांतरीय विस्तार कितना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका है। राजस्थान का पश्चिम से पूर्व देशांतर उनसत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्व से लेकर अठहत्तर डिग्री अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट तक है। कितना है? उनसत्तर डिग्री तीस मिनट से लेकर अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट तक है। तो इसका ऑप्शन राइट हो जाएगा डी is correct. अगला क्वेश्चन, राजस्थान की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है। राजस्थान की स्थलीय सीमा की लंबाई 5920 किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान का क्षेत्रफल निम्न में से किस देश के बराबर है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है। राजस्थान का क्षेत्रफल है वो जापान देश के बराबर है। कौन से देश के? जापान देश के बराबर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान भारत की किस दिशा में स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका है। राजस्थान भारत की उत्तर पश्चिमी दिशा में स्थित है। तो इसका ऑप्शन राइट होगा डी इसका करेक्ट, उत्तर पश्चिम में है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के किस जिले में झरगा पर्वत स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है। राजस्थान के उदयपुर जिले में झरगा पर्वत है वो स्थित हैं।
अगला क्वेश्चन, देश के 142 डेजर्ट ब्लॉक में से राजस्थान में कितने डेजर्ट ब्लॉक हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका है। देश के 142 डेजर्ट ब्लॉक में से राजस्थान में 85 डेजर्ट ब्लॉक स्थित हैं। तो इसका ऑप्शन राइट होगा डी इसका करेक्ट, 85 डेजर्ट ब्लॉक स्थित हैं। किसमें? राजस्थान के अंदर। अगला क्वेश्चन, मरु विकास कार्यक्रम परियोजना किसकी, किस सरकार की परियोजना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है। मरु विकास कार्यक्रम परियोजना है वो केंद्रीय सरकार की परियोजना है। तो इसका ऑप्शन राइट होगा ए is correct. केंद्रीय सरकार की योजना है वो मरु विकास कार्यक्रम परियोजना केंद्र सरकार की योजना मानी जाती है या केंद्र सरकार की मरु विकास कार्यक्रम परियोजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विंध्यन क्रमण की आराबाला पहाड़ियाँ राजस्थान के किस या कौन से क्षेत्र में पाई जाती हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट है। विंध्यन क्रम की आराबाला पहाड़ियाँ राजस्थान की बूंदी सवाई माधोपुर के क्षेत्र से पाई जाती है। कौन से? बूंदी सवाई माधोपुर क्षेत्र से पाई जाती हैं। कौन सी? विंध्यन क्रम की आराबाला पहाड़ियाँ। अगला क्वेश्चन, व्रत सीमा भ्रंश राजस्थान के किस भाग में स्थित हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है। व्रत सीमा भ्रंश राजस्थान के दक्षिणी पूर्वी भाग में स्थित हैं। कौन से भाग में? दक्षिणी पूर्वी भाग में स्थित है। कौन सी? व्रत सीमा भ्रंश राजस्थान। अगला क्वेश्चन, राजस्थान का कौन सा भौतिक विभाग मालवा के पठार का भाग है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है। राजस्थान का हाड़ौती का पठार है जो भौतिक विभाग मालवा के पठार का भाग है। कौन सा? हाड़ौती का पठार। अगला क्वेश्चन, लूनी का उत्तरी क्षेत्र क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है। लूनी का उत्तरी क्षेत्र है वो थाली कहलाता है। क्या कहलाता है? थाली या सामान्य भाषा में थली कहा जाता है। तो कौन सा? लूनी का उत्तरी क्षेत्र क्या कहलाता है? थाली कहलाता है। अगला क्वेश्चन, मालपुरा करौली मैदान भाग किससे निर्मित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका है। मालपुरा करौली का मैदान है वो बनास बेसिन का भाग है। किसका भाग है? बनास बेसिन का भाग है या बनास बेसिन से निर्मित मालपुरा करौली मैदान भाग है। तो इसका option right D is correct, Banas basin का है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सर्वोच्च शिखर है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका है। निम्न में से तारागढ़ अजमेर है जो सर्वोच्च शिखर हैं। तो इसका सही आंसर डी is correct, Taragarh Ajmer है जो सर्वोच्च शिखर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के निम्न में से किस जिले में सेवड़ घास उगाई जाती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका है। राजस्थान के जैसलमेर जिले में सेवड़ घास उगाई जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, राजस्थान राज्य के कुल क्षेत्रफल में रेगिस्तानी क्षेत्र का प्रतिशत कितना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है। राजस्थान राज्य के कुल क्षेत्र में रेगिस्तानी क्षेत्र का क्षेत्रफल या प्रतिशत, क्षेत्र का प्रतिशत है इकसठ प्रतिशत है। कितना है? राजस्थान राज्य के कुल क्षेत्रफल में से इकसठ प्रतिशत रेगिस्तानी क्षेत्र का प्रतिशत है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में बार बार अकाल क्यों पड़ते हैं? निम्न में से कौन सा कारण यहाँ प्रासंगिक नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है। राजस्थान में बार बार अकाल पड़ते हैं क्योंकि फसलों का गलत प्रारूप होने के कारण इसका प्रासंगिक कारण है। कौन सा? फसलों का गलत प्रारूप होने के कारण राजस्थान में बार बार अकाल पड़ने का प्रासंगिक कारण बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोगुंदा व कुंभलगढ़ के मध्य कौन सा पठार स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका है गोगुंदा व कुंभलगढ़ के मध्य फोराट का पठार स्थित है। तो इसका ऑप्शन राइट होगा डी इस करेक्ट, फोराट पठार। अगला क्वेश्चन, राजस्थान का दक्षिणी पूर्वी पठार माना जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका है राजस्थान का दक्षिणी पूर्वी पठार हाड़ौती का पठार माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, राजस्थान का कौन सा भौतिक विभाग थार मरुस्थल का भाग है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है राजस्थान का लूनी बेसिन भौतिक विभाग है जो थार मरुस्थल का भाग है। कौन सा? लूनी बेसिन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम किस वित्तीय वर्ष में प्रारंभ हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट, सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम है वो उन्नीस सौ चौहत्तर व उन्नीस सौ पिचहत्तर वर्ष में प्रारंभ हुआ था। कौन सा? सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम। अगला क्वेश्चन आपके सामने, कौन सा भौतिक प्रदेश राजस्थान की जीवन रेखा कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट, अरावली पहाड़ियाँ भौतिक प्रदेश राजस्थान की जीवन रेखा कहा जाता है। तो इसका ऑप्शन राइट होगा बी इसका करेक्ट, अरावली पहाड़ियाँ। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस स्थान को राजस्थान का वर्योस्क कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट, माउंट आबू को राजस्थान का वर्कोयाक्स कहा जाता है। किसे? राजस्थान का माउंट आबू को वर्कोयाक्स कहा जाता है।
अगला क्वेश्चन, राजस्थान का निम्न में से कौन सा जिला है जिसमें अरावली पहाड़ियों का विस्तार नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है राजस्थान का जालोर जिला है जिसमें अरावली पहाड़ियों का विस्तार नहीं है। तो इसका आंसर राइट हो जाएगा ए इसका करेक्ट जालोर जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, राजस्थान के कितने जिलों को मरु जिला बोला जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है राजस्थान के बारह जिलों को मरु जिला बोला जाता है। तो इसका ऑप्शन राइट होगा ए इसका करेक्ट बारह जिलों को। अगला क्वेश्चन आपके सामने, केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान है वो बीकानेर जिले में स्थित है। इसी के साथ अपनी रीट भर्ती परीक्षा, फॉरेस्ट गार्ड तथा सेकेंड ग्रेड टीचर की तैयारी करने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहे। वंदे मातरम।